प्रदेश प्रस की शुरुवात बड़ी खबर के साथ करेंगे आयोध्या से कोरुना से जुड़ी बड़ी खबर मिल रही है 20 मार्च से होने वाला धार्मिक अनुष्ठान टाल दिया गया है कोरुना वाइरस को लेकर यह आयोजिन टाला गया है 22 मार्च से शुरू होगा धार्मिक अनुष्ठान काशी से बुलाए गए विद्वानों को रोका गया आयोध्या के विद्वान ही पूजा पाथ करेंगे तो यह बड़ी खबर इस वक्त आपको बता दें कोरुना से जुड़ी हुई यह बड़ी खबर है अयोध्या में 20 मार्च यानि की आज से धार्मिक अनुष्ठान होने जा रहा था लेकिन उससे डाल दिया गया है और अब यह जो अनुष्ठान है वो 22 मार्च को होगा तो काशी से जो विद्वान गुलाए गए थे उनको भी रोका गया है रिशी गुपता मारे साथ हमारे संबाद आता जुडगें ज्यादा जानकारी के साथ रिशी कोरोना को लेकर बड़े कदम उठाए जा रहे हैं और अब धार्मिक अनुष्ठान पर भी इसका असर पड़ता हुआ नजर आ रहा है जिसको कुरोना वारत को देखते हुए यह भी 20 मार्श को कर दिया गया है जिसमें कासिक के बिद्वान जो संब्रा बिद्वान नेगों अनुष्ठान की पूजा करते बड़े बिद्वान के पूजा होता है 24-25 मार्श की सुष्ठा रामदाला का बर्षन होना और फाइबर के स्टेचर न भवान रामदाला को स्मूजा करना है इसको लेकर कि 20 मार्श को अनुष्ठान होना था जिसको कुरोना वारिट को देखते हुए बड़ते आप को 22 मार्श को ईक्ट पर दिया गया है बहुत शुक्रे आपका रिशीत अमाम जानकारी के लिए लगा दिया क्या है दो अप्रेल तक सभी की एंट्री स्टेडियम में बंद कर दी गई है कोरुना वाइरस के चलते ये फैसला लिया गया है तो एक तरफ कुरुना को लेकर सरकार गंभीर है बड़े कदम उठाए जा रहे हैं तो वहीं इसका फाइदा कैसे लोग उठा रहे हैं ये भी आपको बताते हैं गोंडा में मास्क और सैनीटाईजर की विकरी में काला बाजारी को देखते हुए दिले के ड्र sentimental और उनकी टीम ने मेडिकल स्टोर पर एक इबाद एक चछापे मारे कोरोना वाइरस के बढ़ते प्रकोप के बाद से ही दिनों दिन मास्क और सेनिटाइजर की भिक्री में उनके कीमतों में बढ़ते जापा और उसकी काला बाजारी की शिकायते सामने आने रगी थी करवाई से कई मेडिकल स्टोर्स के मालिक अपने दुकाने बंद कर वहां से भाग खड़े हो शार्दा मेडिकल स्टोर पर चापेमारी के दौरान दीन को भारी मादरा में मास्क बरामद हुए है तिलहाल करवाई करते हुए साथ दिनों के लिए मेडिकल स्टोर बंद करवा द तो चेक आउट रखने के लिए टीम हमने यहां पर बनाई थी आज गॉंड़ा में तो हॉस्पिटल के सामने सारदा मेडिकल इस तो सबसे पहले चाप हमारी की गई तुकायता आ रहे थी कि प्रादा मातरा में पैसे में करो मास्क पेच रहे हैं लेकिन अब बिल मांगने पर प्रोडूस कर दिया है लेकिन कुछ हैंने में इतना है थी जिसके अंदर गट उनकी दुपान अब हमारे प्रगेंट कोस्मेट के अंदर 22 बंडे के अंदर दुपान उनकी बंद करा दी गई है में एता में कोरोना को लेकर बड़ी लापरवाही देखने को मिली है चीन के वहान शहर से एता लोट्री महिला नेहा यादव को मुख्य चिकिस्ता अधिकारी द्वारा एता जिला स्पताल में आइसोलेशन वौड में भरती कराया गया लेकिन वो अचानक बिना किसी को बता फिलाल पुलिस फिर दोनों पति पतनी को तलाश करें अधिकारी देश प्रदेश भर में कोरोना वाइरस से निपटने की हर संभब कोशशे की जा रही है यूपी के गुंडा में जेल प्रशातन द्वारा कोरोना वाइरस के चलते कैसा कदम उठाया क्या है जिससे जेल में बंद कैदियों से उनके परिजनों द्वारा मुलाकात पर पावंदी लगा दी गई है हाला कि मुलाकात अब स्काइप के जरीए कराई जा रही है प्रशान मंतरी नरेंदर मोधी ने कोरोना वाइरस को लेकर राष्टर को संबोधित किया इस तोरान उन्होंने देशवासियों से 22 मार्च को जनता कर्फ्यू लगाने का आवाहन किया है पीम ने ये भी कहा कि ये वैश्विक महामारी हो चुकी है इससे पूरा विश्व परिशान है उन्होंने देशवासियों से वैश्विक महामारी से लड़ने के लिए एक साथानी की अपील की साथ उन्होंने बुजर्गों से घर से बाहर नहीं निकलने की अपील की उन्होंने कहा कि लोगों को संकल्प लेना चाहिए कि वो केंद्र और राज्य सरकारों के परामर्ष का अनुपालन करेंगे मोदी ने लोगों से अंदरोध किया कि वो नियमे जाच के लिए अस्पताल जाने से बचें ताकि स्वास्ते करीमियों पर दवाब कम हो कि इस तरह की वैश्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है हम स्वस्थ तो जगस्वस्थ हम स्वस्थ तो जगस्वस्थ ऐसी स्थिति में जब इस विबारी की कोई दवा नहीं है तो हमारा खूद का स्वस्थ बने रहना यह सबसे पहली आवश्चक्ता है यह है जनता कर्फ्यू जनता कर्फ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू इस रभिवार याने दो दिन के बाद 22 मार्च को 22 मार्च रभिवार को सुबे 7 बजे से रात 9 बजे तक सभी देश्वाश्यों को जनता कर्फ्यू का पानन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बहार न निकले न सड़क पे जाएं न महले में या सोसाइटी में एकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हां जो आवशक सेवाँ से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा तो उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरीक के नाते न हम जाए और हम देखने के लिए भी न जाएं सात्यों बाइस मार्च को हमारा यह प्रयास हमारे आत्मसंयम देश हित में करतेवे पालन के संकल्प का एक मजबूत प्रतीख होगा 22 मार्च को जनता कर्फ्यू की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनोतियों के लिए भी तैयार करेंगे मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आगरे करूंगा कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रूत पकर और इस बीच बड़ी खबर आयुद्या से जहां अवद विश्विद्याले दो अप्रेल तक बंद कर दिया गया है कुरोना वाइरस के चलते ये पैसला लिया गया है जरूरत पढ़ने पर शिक्षक कर्मचारियों को बुलाया जाएगा लेकिन फिलहाल अवद विश्विद्याले को दो अप्रेल तक के लिए बंद कर दिया गया है उदर आगरा में कुरोना वाइरस से बचने के लिए आरमी ने भी मतुरा में होने जा रही आरमी की भरती को इस्थागित कर दिया है आर्मी रिक्रूटमेंट आगरा के डिरेक्टर के मुताबक भर्ती के दौरान 6 जिलों से लाखों की तादात में युवा भर्ती के लिए एक स्थान पर इखटे होंगे जिससे कोरोना के पैलने का खत्रा बढ़ जाएगा इसलिए इस भर्ती को इस्थागित किया जा रहा है कोरोना वाइरस को लेकर आयोध्या के राम नवमी मेले को स्थागित किया जा सकता है इसके लिए आयोध्या जिला प्रशासन साधुसंतों को मनाने में जुटा है जिलाधिकारी के मताबिक लोगों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए सहे समय पर फैसला लिया जाएगा और ऐसी कोशिश की जाएगी कि बड़ी संख्या में लोग आयोध्या ना पहुंचें मैं ट्रस्ट के अध्यक्ष महन्त मृत्य गुपाल दास का गहना है कि कोई भी आयुध्या आने वाले श्रक्धालों को रोक नहीं सकता वारनशी में नाविकों ने अब कोरुना के खिलाब जंग छेड़ी है अगर नव पर बैठना है तो कौरुना सब्चाव करके ही बैठना वारणसी में नाविकों ने नौका विहार करने वाले परेटकों को सनिटाइजर का इस्तमाल कराया फिर मास्क दिया और इसके बाद नाख में बैठने को जगा दिया करना की मार अब रेलवे पर भी पड़ रही है रेलवे स्टेशन पर भीड कम होने लगी है लोग यातुरा करने से भी डर रहे हैं यात्री जो टिकेट बुक करा रहे थे कई महीने पहले जो बुक कराए गए थे वो टिकेट कैंसल हो गए हैं तो वहीं टिकेट बुक कराने वा इसको आप यह मान सकते हैं कि रेलवे में कितना आर्थिक नुकसान हो रही है और दूसरे सब्दों में यह भी मान सकते हैं कि हमारे जो नागरिक हैं जो हमारे रेल उजर्स हैं उनमें जागरिती भी आ रही है वो चाह रहे हैं कि अती आवश्यक अगर कोई काम हो तो यात्रा क पुलिस की बड़ी लापरवाही सामने आई है पत्नी की शिकायत पर पुलिस शिक्षक को उठा कर लाई थी तीचर को उठा कर लाई थी आनन्द पानर में अस्पता लेकर गई पुलिस लेकिन डॉक्टर्स ने टीचर को मृत घोशित कर दिया तो ये बड़ी खबर आपको बता दें कि बड़ी लापरवाही सामने आई है डॉक्टर्स ने शिक्षक को मृत घोशित कर दिया है पुलिस खिरासत में था टीचर पत्नी की शिकायत के बार टीचर को पुलिस हिरासत में ही टीचर ने फासी लगाकर आत्म हत्या कर ले द्रवाकोत वाली की ये बाड़ी ला परवाही सामने मौकित पह Hersland ने कैसे हैं एक टीचर ने आत्म हत्या कर लिए वाहां पर पर टेकर dros परिजनों के अंपिजार हो रहा है, सब को पॉस्टमाटम भीजने के लिए, फिलाल मौके पर जो उनके सस्राल वाले वहाँ पर मौदूद है, और जो आगी कारवाई है, वो अधिकारी दोरे की जा रही है. बहुत शुक्रिया आपका नित्या तमाम चांदकारी के लिए. बहुत शुरू करती है, तो दो परिवारों को बंदक बनाकर डकैती का मामला बुलंद शहर से सामने आया है, छे से ज्यादा बदमाशों ने घर में डकैती डाली है, नगती, जिवरात, तमाम चीजे लेकर बदमाश परार हो गए, दो परिवारों को बंदक बनाकर डकैती क मामला बुलंद शेर से सामने आया है और संभल में घर के बाहर खेल रहे 11 साल के एक मासूम बच्चे का ग्याद बदमाशों ने अपहरंड कर लिया और परिवार से 8 लाख की फिरौती की मांग पून पर की घटना संभल कोतवाली सदर के महला हलू सराय की है मासूम चौती क्लास का चात्र है फिताब पमासा में ग्राम पंचयत अधिकारी है इधर चात्र के अपहरंड के खबर से पुलिस महकमे में हरकम मचा हुआ है फुदैस्पी संभल यमना प्रसाद फीडित परिवार के घर पहुंचे और पूरी घटना के जानकारी ली बच्चे के साकुषर बरामदगी के लिए पुलिस की तीन सी में लगाई गई है पुलिस सभी पहलों परकाम कर रही है तीन सी में बनाई गई है बच्चा बच्चों संभला था वो दो के तीन बएक आसपस की बात है इस तेम की बात है हमें पांच बच्च के बीस मेंट पर किलाता है जब स्थी पॉल आई है जो ठाके ले गया है कि मैं यहां से बोलना हम कासीपुर से इतने पैसे लिया हूँ तो संभल से ये अपहरन की खबर सामने आई है उबैदुर रह्मान हमारे संभाद आता चुड़ गया है पॉल नाइन पर ज्यादा जानकारी के साथ उबैदुर रह्मान क्या अपडेट है पुलिस के हाथ अभी तक कहां पर पहुँचे हैं क्या कुछ सुराग मिल पाया है अब वहरन करता हूं का आदिए अभी पुलिस की तेन टीमें जो है वो सुराग रसी करने में लगी हुई है कल दोपेर बात के बात से बच्चे का अफरण किया गया था घर के बाहर खेलते समय तो अभी पुलिस की गैट में लगी हुई है और बच्चे का जो कॉल आ रही है परफ़े बता रहा है जो फ्रोटी मांग रहे हैं आठ लाग रुपए की फ्रोटी की बात कही गई है लेकिन पुलिस जो है उसको ये भी वो है कि पहले एक बार पहले भी इस तरह का गटना हुई है इस बच्चे के साथ कि अपरण की बात आई थी सामने लेकिन उस वक्त कोई गिरफतारी नहीं हुई थी और बच्चे को पुलिस बच्चे ने अपरण करताओं को बताया था कि मेरे पिता जो है पुलिस में है इस वज़ा से वो उनको छोड़के चल गया थे जी तो पुलिस इस मामले को दोनों तरह से देख रही है कि संदेख भी हो सकता है मामला और जो हकीशत में अगर अपरण हुआ है तो पिलकुल तमाम पहलों पर जो है वो जांच की जा रही है बहुत शुक्रिया उबैदुर रह्मान तमाम जानकारी के लिए करने के उपकरण बरामत किये गए हैं घायल बदमाशों को पुलिस ने जिला स्पताल में इलाज के लिए भरती करवाया है वहीं परार बदमाशों के लिए पुलिस कॉम्बिंग कर रही है और यहां वक्त एक शोट इसे ब्रेक का है जल लॉटिंगे ब्रेकी बाद स्वागत है आपका और अब बात करेंगे आज की सबसे बड़ी खबर की आखिरकार वो दिन आही गया जिसका इंतजार करीब साड़े साथ साल से पूरा हिंदुस्तान कर रहा था ठीक साथ साल तीन महिनी और चार दिन बाद निर्भया की चारो दोशियों को फांसी दे दी गई दिली के तिहार जेल में ठीक सुभा पांच बच कर तीस मिनट पर चारो दोशियों अक्षय, बिने, पवन और मुकेश को फंदे पर लटकाया गया और निर्भया को इंसाफ मिला फिलाल दिली के दीन दयाल उपाद्धिया अस्पताल में चारो शवो को लाया जा चुका है जिसके बाद जेल प्रशासन दोशियों के कपड़े और उसके सामान परिजनों को सौंप देंगे इदन निर्भया की मान ने कहा है कि अब कोई ऐसा कानून बनना चाहिए जिससे अलग-अलग भी दोशियों को फांसी देने का प्रावधान हो सके ताकि दोशी बार-बार पेटीशन दाखिल करके फांसी को टालने के कोशिश ना कर सके कोट से आग्रह करेंगे कि सुप्रीम कोट एक नया गाइड लाइन निकाले कि जिस तरह से निर्भया के केस में धिले टेक्टिस अपनाई गई है वो बाउंड हो एक समय बाउंड हो कि अगर एक से जादा मुझरिम है एक साथ उसको फासी होनी है तो एक साथ ही मरसी करें दयाज का करें एक समय के अंतराल करें निर्भया को अंसाफ मिलने से ना सिर्फ उनके माता-पिता खुश हैं बलकि परीजन भी काफियोच साहित हैं क्या कुछ कहना है निर्भया के परीजनों का ये भी सुनवाते हैं ये हम लोगों को पता चला तो सुबह चल के आज है हम लोगा सुबह सुबह आए हैं इस गावने इनके घर और महिलाओं को पर जो अत्यश्यार हो रहे हैं इसके लिए हमेसा आवाज उठनी चाहिए इतना सोचते थे कि इनको फांसी तो होनी है जब एक बार एक कोट किसी चीज को फांसी या कोई सजा सुना देता है तो उसमें आप जितना मर्जी ताहर लिजिए लेकिन उसको देख करके ही कोई भी जज अपना फैसला सुनाएगा एबिपी गंगा ने निर्भिया पक्ष की वकील से भी बातशीत की है वकील सीमा कुषवाह ने कहा कि जो भी दरिंदगी करेगा वो कानून से बच नहीं सकता सीमा ने कहा कि दरिंदों ने बचने के लिए काफी चाल चली लेकिन आखिरकार उन्हें फासी के फंदे तक पहुंचा ही दिया गया दरिंदों ने कानून की कौन सी किताब नहीं छोड़ी होगी जिससे बच निकलना चाहते थे लेकिन निर्विया केस में जो सबसे बड़ी लड़ाई नियाय के मंदिर में लड़ी वो लड़ने वाली हैं सीमा कुश्वा अधिवक्ता आप अधाईए के सारे पन्ने खंगाल लिये सारा समयदान कानून सारा IPC CRPC लेकिन आज दरिंदे अपने मुकमल अंजाम तक पहुंच चाहा रही थी इतनी दरिंदगी होने के बाब जूद भी वो अपने जीवन के सर्भाइविंग के लिए लड़ाई लड़ती रही तो हमारी फाइट उन निर्विया के वो 12-13 दिन की फाइट के आगे कुछ भी नहीं है लेकिन आपने जो बात की कि इन कन्विक्टिड के के लिए इन्हों ने जो हीनियस क्राइम किया था उसका जो मैक्समम पनिस्मेंट डेथ सेंटेंस था उससे इनको अबॉडिट किया गया क्योंकि जो हीनियस क्राइम था उसका यही पनिस्मेंट था यह रेयर आप रेयरेस्ट मेंटर था और इसे के साथ इस बुलिटन में फ झाल झाल